अभी का सुबह के टाइम हो रहा है बजरे है सारे शाथ और अभी हम जाने डॉक्टर के पास आज हमारा अपॉर्मेंट है अपॉर्मेंट तो हमारा पिछली वीग ही था बट हम लोग नहीं गयते क्योंकि हमारी डॉक्टर ने में मना कर दिया था कि अगर कोई ज्यादा और पंदर दिन पर बुलाया का चिकप के लिए तो पंदर दिन से जादा हो गया इसके वज़ा से तो मैं अभी तैयार हो रही हूं और यह अभी रेडि हो रहा है और आज है 5 अप्रील तो आज सब को पता होगा कि आज कुछ खास होने बाला है रात को दो बाकी रात की भी तयार है उस मीं सुवब से होने वाली है ज़े घी महने है चुछ दिया नहीं है कम है छेसात ही है तो हम झोलोग और भी देखती है अगर मार्केट में कहें मिलेगा तो अन्य पर रेडी होगी हो घूंद रिसर्च में डॉक्टर के पास जाने के नाम सुनके ही मुझे बहुत ही ज्यादा डड़ लग रहा है और देखते हैं क्या होता है सबसे ज्यादा मुझे इस वाइरिस का ड़ लग रहा है तो यहां देखे मेरा बिंदी कि यह है पूरा रौप जो है व तो यहां सारे शॉप जो है वैसे कितना ज़्यादा नुकसान हो रहा है बहुत ही ज़्यादा सरकार को बट इस वाइरस से बचना है तो इंसान से ज़्यादा कीमती चीज और कुछ नहीं हो सकता देखना है तो ठीक भी है यहां देखिए सारे बिल्लिंग सब से ही परे हुए है वो जो एक गाना नहीं आता है देख तेले संसार की हालत क्या हो गई भगवान यह गाना देखके मुझे यादा रहा है यह सारे न जारे इस रोड पे जोगी इतना ट्राफिक हुआ करता था रिलेक्स फिल हुआ क्योंकि यहां यह सारे जो डॉक्टर रूम दोर देख रहा है डॉक्टर की रूम का वह सारा उपन है हमें टच करने की कोई जोवरत नहीं है और जो थ्री का शेट होता है चेर उस पर बीच वाले पर इन्होंने क्रॉस लगा दिया है कि यहां कोई ना बैटे और एक डे रिंज का डिस्टेंस रखना है तो यह है हमारी डॉक्टर जो की इन्होंने भी तीन फिट की दूरी पर हमें बढ़ा रखा है और अलग से ही रिपोड चेक कर रही है तो सारे भी वस्ता है जो है वो देखके हमें अच्छा लगा और आने के बाद फिल में हम लोगों ने लंज किया क्योंकि कपड़ा अपड़ा सारा हमने चेंज किया और ऐसा ही करना चाहिए मैं इस टापिक पर वीडियो बहुत चल्द बनाओं कि जो चीज मैंने फील गिया और मैं अपना पुद का एक्सपीरियंस बताऊंगे आप लोगों कि अगर जाना है ची और ये नौ बजे की जो तैयारी है वो कम्प्लीट हो चुका है तो हम लोगों नहीं सुचा कि नौ बजे से पहले ही हम समोसा बना ले ताकि लाइट मेटर जो आफ हो जाएगा उसके बाद हम लोग भी थोड़ा सा इंट्राइ करेंगे उस पल को तो बन तो नहीं पाएगा क क्योंकि अभी साड़े आठ पॉने नहीं हो चुका है तो यह बना के हम लोग रख देंगे और तलने वाला काम जो है वो नौ बजे के बाद ही होगा दिया हूँ जलाने के बाद तो यह कैमरा मैन अभी बने हुए है मेरे हस्बिन क्योंकि मैं अपने फोन से एक वीडियो एडिट करके और अपलोड पर लगाया हुआ था मैंने तो जब अपलोड होता है कोई वीडियो तो फिर दूसरा कैमरा ओन नहीं होता है या फिर आप उस बीच में अगर कॉल भी आ जाता है उस फोन पर वहीं पर रुख जाता हो तो यह थोड़ा सा प्रब्लम है तो यह अपने फोन से वीडियो बना रहे है मैंने बूला तो यहाँ पर 10-12 पीस नहीं कि थोड़ा सा मैदा बज गया जिसकी मामी मठरी बना रही है और बहुत ही जादा है इस टाइम पर थो म आने में और दिन में भी जो गर्मी है वो बहुत ही ज़्यादा था तो उसके वज़े से भी हरास्मेंट हो जाता है तो यह यहां पर समूसे बनके रेडी हो गये हैं और मैं चारें थोड़ा सा डाल देती उकराई ने क्योंकि यह पहले से ही लोने गैस अन करके रखा हुआ है तो यह तेल जो है वो अल्मस्ट करन ही है तो बस मैं अब इसमें तोरह से डाल दूँगी और गैस का फ्लिम स्लो कर दूँगी तक यह धीर धीर होता रहेगा तो आज कल यह सारी चीज़े जो है खुदी बना के खुदी खाने को मिल रहा है नहीं मार्केट में कुछ भी अफलेबल नहीं है तो यह दो बड़ मैं बना चुकी समोसा इसके पहले भी मैंने बनाया हुआ था एक दिन रात को तो उस दिन सायद मेरी हजमन को मन नहीं भड़ा और यहां पे यह दोनों लोग लगे हुए हैं दिया जलाने में क्योंकि बस पाच मिनट ही बाकी है नौ बजने में और इधर मेरे समोसे जो है वो भी हलका सा फ्राई हो चुके हैं तो मैं अब इन्हें निकाल दूँगी और उसके बाद लाइट आफ कर दे बहुत जादा प्रॉब्लम हो रहा है प्लस में तेल है तो अगर थोड़ा सा भी तेल गिर जाए तो पैर फिसलने का डर है अंधेरा भी है तो यह सारे काम मेरे हजबन और मम्मी ही समाल रहा है तो यहां देखिए सब लोग जो है वो लगाने लग गया है सामने वाले गर की लाइट भी आफ हो चुका है हम लोगों ने भी लाइट आफ कर दिया है बस यह सामने गैलरी का जो कंबे का लाइट है वही जोल रहा है तो यह पल जो इतिहास में होगा यह इंसान कभी नहीं भूल पाएगा आने वाले जेनरेशन जो है वो किताबों में और वीडियो देखेंगे और इस चीज़ को हम लोगों ने बहुत ही करीब से खेले किया मैसूस किया और हम कर रहा है इस चीज़ को तो हमें अपने आप पे हमें खुद पे इतना ज़्यादा गड़ होना चाहिए कि ऐसी परधान मंतिरी मिले हमें और यह चीज़ देख के भी बहुत जादा खुशी मिलती है कि उनके एक एक फैसले को हम लोग ने दिल से लेते हैं वो जो बोलते हैं हम लोग कितना करने के लिए तयार रहते हैं उस टेम हम नहीं देखते कि कौन बड़ा है छोटा है क्या है तो यहां देखे खंडे की दिवाली के दिन भी मुझे देखने को नहीं मिलता है जितना कि आज मिल रहा है और मैंने दिवाली का ब्लोग भी डाला था और यह मोबाइल के लेट ऑन कर रहे हैं बम भी छोड़े जा रहे हैं बहुत सारे लोग तो यहां यह जो अनार्बम होता है उसको छोड़ा जा रहा है उसके और यह देखिए बाल को ने अपना अपना सब लोग ने चला रखा है वाकई में यह पल जो याद रहेगा इंसान कभी नहीं भूलेगा इस चीज़ को तो आज की डेट में कुछ भी अनपॉसिबल नहीं है हर चीज़ पॉसिबल है इतना दिया इंसान के घर में कभी नहीं चलता है चाहे कितनी भी खुसी हो दिवाली को छोड़के बट दूसरा दिवाली आज मोदी जी ने फिर से मनवा दिया सब को सब के घरों में कि बस चाहे किसी भी तरह यह वायरिस चले जाए इस दुनिया से बहुत लोग परेशान है इससे तो यहां देखिए यह बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में तो यहां इदर मेरे समोजी भी बन गए और अब हम लुक जा रहें एक एक दो दो पीस अभी नासा करेंगे और उसके बाद बाकी जो पच्चा है उसको तर लेंगे यह ममी ने कुछ दिये लगाए थे जो और उस्टेंग खंबे का लाइट भी चला गया था बाहर का और अच्छा भी लग रहा था यह मेरे बालकॉनी का लाइट और अंदर भी यहां समोजा शॉक्स रेडी है तो बस चले आए आए आप सब लोग तो जले मिलते हैं नेक्ट वीडियम गाईस तब तक के लिए में था खंप बालकॉनी का लेषगे हैं गृवरे तक के लिएबे के लाइटे हैं सक्टेंगर भी यहां से एका लाइब झावाँ का लक भी लोग पखेंगी हैं आए लेगश बालकॉनी का